पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि अफगान योद्धा शेर खां ने 26 जून पंद्रह का तड़का होते ही Humayun के शिविर में घुसकर Humayun की सेना को खदेड़ दिया तथा शिविर पर अधिकार कर लिया। बादशाह Humayun को अपने शिविर से जीवित ही निकल भागने में सफलता प्राप्त हो गई, किंतु Humayun के हरम की औरतें शेर खां के सैनिकों द्वारा पकड़ ली गईं। कुछ औरतें इस अफरा तफरी में लापता हो गईं। गुलबदन बेगम ने लिखा है कि मुगल सेना परास्त हुई, बहुत से संबंधी और मनुष्य पकड़े गए। बादशाह के हाथ में भी घाव लगा। चौसा के युद्ध के उपरांत मची गड़बड़ में कितनों का कुछ भी पता नहीं लगा। उनमें सुल्तान हुसैन मिर्जा की पुत्री आयशा सुल्तान बेगम, बेगा जान कोका, अकीकह बेगम तथा चांद बीबी शाही हरम की सम्माननीय महिलाएं भी सम्मिलित थीं, जिनका कुछ भी पता नहीं चला। बाबर के महल की मुख्य दासी का नाम बचका था, जिसे खलीफा भी कहा जाता था। वह भी इस यात्रा में Humayun के हरम के साथ थी। बचका भी इस अफरा तफरी में लापता हो गई, उसका क्या हुआ कुछ पता नहीं चला। गुलबदन बेगम ने लिखा है कि बादशाह Humayun ने अपने हरम की लापता औरतों की खूब तलाश करवाई, किंतु उन्हें ढूंढा नहीं जा सका। इसलिए बादशाह Chunar में तीन दिन ठहर कर आरे लाए। जब नदी के किनारे पहुंचे तो यह देखकर चकित हुए कि नाव के बिना किस प्रकार नदी पार उतरें। इसी समय राजा वीरभान बघेला भी अपनी सेना लेकर आ पहुंचा। उसने Humayun का पीछा कर रहे मीर फरीद गोर पर भी हमला किया और उसे भगा दिया। राजा वीरभान बघेला ने नावों का प्रबंध करके Humayun तथा उसकी सेना को नदी पार करवा दी। Humayun के सैनिक चार पांच दिनों से बिना भोजन और बिना मदिरा के थे। राजा वीरभान ने उनके लिए खाने की वस्तुएं, शराब, मांस और आवश्यक वस्तुओं का बाजार लगवा दिया, जिससे Humayun की सेना के कुछ दिन आराम से बीत गए और घोड़े भी ताजी हो गए। जो सिपाही पैदल हो गए थे उन्होंने नया घोड़ा खरीद लिया। राजा वीरभान की सहायता से बादशाह Humayun कड़ा पहुंच गया। यहां से Humayun की सल्तनत आरंभ हो गई थी।
इसलिए Humayun को शाही सुविधाएँ एवं संसाधन फिर से प्राप्त हो गए। गुलबदन बेगम ने लिखा है कि इस युद्ध के बाद Humayun बीमार पड़ गया और पूरे चालीस दिन तक बीमार रहा। नियामतुल्ला नामक एक लेखक ने लिखा है कि कुछ दिनों बाद शेर खां ने Humayun की मुख्य बेगम, अर्थात बेगा बेगम को हुसैन खां नीरक की देखरेख में रोहतास दुर्ग में भेज दिया तथा अन्य मुगल स्त्रियों के लिए सवारियों का प्रबंध करके उन्हें आगरा भिजवा दिया। इस विजय के बाद शेर खां ने हजरत अली की उपाधि धारण की। जब Humayun कड़ा से आगरा जा रहा था, तब मार्ग में ही Humayun को सूचना मिली कि मिर्जा हिंदाल आगरा आ गया है और अपनी माता द्वारा मना किए जाने के उपरांत भी शाही चिन्ह धारण करके उसने स्वयं को बादशाह घोषित कर दिया है। गुलबदन बेगम ने लिखा है कि बादशाह को सूचना मिली कि खुसरू बेग, जाहिद बेग तथा सैयद अमीर कन्नौज में एकत्रित हो गए हैं। ये लोग बादशाह Humayun से बगावत करके मिर्जा हिंदाल की तरफ़ हो गए थे। मोहम्मद सुल्तान मिर्जा भी इस समय कन्नौज आ गया था, जो पहले बगावत करके गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह की तरफ़ हो गया था। जब मिर्जा हिंदाल को समाचार मिला कि Humayun आगरा आ रहा है तो हिंदाल आगरा से दिल्ली चला गया। उसी समय मीर फुक्र अली यादगार नासिर मिर्जा को दिल्ली ले आया और यादगार नासिर मिर्जा ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। मिर्जा हिंदाल तथा मिर्जा यादगार नासिर में मेल नहीं था, इसलिए मिर्जा हिंदाल ने दिल्ली घेर ली। जब मिर्जा कामरान को यह समाचार मिले तो वह भी अपने बारह हज़ार सैनिक लेकर दिल्ली आ गया ताकि कामरान दिल्ली पर अधिकार कर सके। इस पर मीर फुक्र अली तथा यादगार नासिर मिर्जा ने दिल्ली के फाटक बंद कर लिए। कामरान ने मीर फुक्र अली के समक्ष संधि का प्रस्ताव भिजवाया। मीर फुक्र अली मिर्जा कामरान से अपनी सुरक्षा की प्रतिज्ञा करवाकर दिल्ली से बाहर आया तथा उसने कामरान से भेंट की। मीर फुक्र अली ने कामरान से कहा कि मिर्जा यादगार नासिर अपने स्वार्थ में डूबा हुआ है, इसलिए वह आपसे भेंट नहीं करना चाहता। मीर फुक्र अली ने कामरान को सलाह दी कि वह दिल्ली में अपना समय खराब न करे, अपितु मिर्जा हिंदाल को बंदी बना ले और Humayun के आगरा पहुँचने से पहले ही आगरा पहुंचकर हिंदुस्तान का बादशाह बन जाए। मिर्जा कामरान को मीर फुक्र अली की सलाह पसंद आई।
उसने मीर फुक्र अली को ही दिल्ली सौंप दी तथा स्वयं मिर्जा हिंदाल को अपने साथ लेकर आगरा आ गया। आगरा आकर कामरान ने बाबर के मकबरे के दर्शन किए। उस समय तक बाबर का शव kabul नहीं ले जाया जा सका था और आगरा में ही एक मजार में दफन था। कामरान ने आगरा में अपनी माता बहनों से भेंट की तथा गुल अफशां नामक बाग में डेरा डाल दिया। दर्शकों की सुविधा के लिए बता देना समीचीन होगा कि Humayun का तीसरा भाई मिर्जा अस्करी इस समय Humayun के साथ था और वह भी चौसा के युद्ध में जीवित बचकर Humayun के साथ ही आगरा आ रहा था। उसके मन में भी बादशाह बनने की चाहत थी, किंतु वह जानता था कि इस समय परिस्थितियाँ बगावत करने के लिए अनुकूल नहीं हैं। कुछ दिन बाद नूरबेग आगरा आया तथा उसने कामरान और हिंदाल को बताया कि बादशाह Humayun आगरा पहुँचने वाले हैं। यह सुनकर कामरान तथा मिर्जा हिंदाल दोनों ही हक्के बक्के रह गए। उन्हें लगता था कि Humayun चौसा से आगरा तक के मार्ग को निरापद रूप से पार नहीं कर सकेगा और शेर खां मार्ग में ही Humayun का काम तमाम कर देगा। किंतु कामरान तथा हिंदाल की आशा के विपरीत Humayun न केवल जीवित था, अपितु सकुशल आगरा पहुँच रहा था। यह सुनकर मिर्जा हिंदाल भयभीत होकर अपने राज्य अर्थात मेवात को लौट गया। जब Humayun आगरा पहुँचा तो उसी रात परिवार के सदस्यों के साथ मिर्जा कामरान ने भी Humayun से भेंट की तथा कुछ दिनों तक Humayun की हाजिरी में रहकर उसकी सेवा करता रहा। Humayun ने कामरान की गद्दारी के लिए उसे एक शब्द भी नहीं कहा। जब गुलबदन बेगम ने Humayun से भेंट की तो Humayun गुलबदन बेगम को पहचान नहीं सका। इस पर Humayun को बताया गया कि यह तुम्हारी बहन गुलबदन है। इस पर Humayun ने कहा कि मैं हर समय तुम्हें याद करता था और अफसोस करता था कि तुम्हें Bengal अभियान में अपने साथ नहीं ले गया। किंतु जब चौसा की दुर्घटना हुई तो मुझे इस बात पर बड़ा संतोष हुआ कि तुम मेरे साथ नहीं थी, अन्यथा तुम्हारे साथ भी कौन जाने क्या होता। आज मुझे अकीकह के लिए दुख होता है कि क्यों मैं उसे अपने साथ ले गया। कौन जाने उस पर क्या बीत रही होगी।
Humayun ने गुलबदन से कहा कि जब मैं Bengal की यात्रा पर गया था तो तुम टोपी लगाया करती थी, किंतु अब तुम्हारा विवाह हो गया है, इससे तुम टोपी की जगह घूंघट लगाती हो, इसलिए मैं तुम्हें नहीं पहचान सका। अगली कड़ी में देखिए, मिर्जा कामरान बलपूर्वक गुलबदन को लाहौर ले गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।